नमस्कार, सबसे बड़ा सवाल देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। दिल्ली में जब से केजरीवाल सरकार को कई नए अधिकार मिले हैं, कई बड़े फैसले लिए जा चुके हैं, या यूं कहे केजरीवाल अपनी कुर्सी का दुरुपयोग कर बड़े-बड़े फैसले ले रहे हैं। इन्हीं फैसलों में से एक है Vigilance Special Secretary Rajshekhar को उनके काम से मुक्त करना। हालांकि केजरीवाल सरकार ने Rajasekhar के खिलाफ भ्रष्टाचार के गंभीर और झूठे आरोप लगाए। अब इन आरोपों के बीच Rajasekhar ने ऐसा दावा कर दिया है जिसे सुनेंगे आप तो आपके भी होश उड़ जाएंगे। दरअसल Vigilance Special Secretary Rajshekhar का कहना है कि रूम नंबर 403 में 15 मई की रात को 3 बजे जासूसी की कोशिश की गई, जिसमें शीश महल की जांच से जुड़ी कई फाइलें गायब कराई गई। तो क्या अरविंद केजरीवाल ने चोरी छिपे ये हरकत करवाई है? बंगला घोटाले के सबूत मिटाने की कोशिश की जा रही है। आज इसी पे चर्चा करेंगे। बातचीत के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं Capital TV के editor in chief doctor manish kumar। Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
किसकी हरकत हो सकती है?
देखिए, मैं बार-बार कह रहा हूं, केजरीवाल के सामने अभी सबसे बड़ी चुनौती अपने उस बंगले के कुकृत्य को छिपाना है। इसके लिए वो किसी भी हद तक गिर सकता है। चोरी और सीना चोरी, ये सिनेमा चल रहा है क्या? ये सिनेमची मुख्यमंत्री है, बहुत ज्यादा सिनेमा देखता है। क्या फाइल गायब करवा दिया? वैसे मैं आपको बता दूं, बहुत ही विश्वस्त सूत्रों से ये मैं आपको दावे के साथ कह सकता हूं, बंगला से जुड़ा हुआ ज्यादातर और बहुत सारे इंक्रिमिनेटिंग दस्तावेज वो चीफ सेक्रेटरी और LG के पास पहुंच चुके हैं। लीगल ओपिनियन लिया जा रहा है, ये जाएगा। ये देश अभी मरा हुआ नहीं हुआ है, सिस्टम डिफंक्ट नहीं है। जो चीज आंख के सामने नजर आ रहा है, इसके अय्यासी के काले करतूत दुनिया के सामने है। तस्वीरें आ गई, सब कुछ आ गया कि कैसे इस भ्रष्टाचारी ने कानून और अपने पावर का इस्तेमाल करते हुए पुराने घर के रेनोवेशन के लिए 45 करोड़ रुपए सरकार से आपने ले लिया, तो पुराने घर को बनाने के बजाय आपने नया घर बना लिया, अय्यासी के सारे सामान डाल दिए। तो ये तो फंसना ही है।
कागज सबूत क्या करोगे भाई? शीश महल के बुलडोजर चला दोगे, वो भी सेटेलाइट में आ जाएगा। कहां जाओगे? बचना नामुमकिन है। और इसलिए आप क्या कर रहे हो? क्या क्या दस्तावेज है, क्या क्या सबूत मिल रहा है, क्या क्या चीज हो रहा है, ताकि मैं फिर झूठ बोलूं।
जी।
झूठ मैंने बोला ना, ये पैथोलॉजिकल लायर्स लोगों का क्लब है ये आम आदमी पार्टी, एक से बढ़कर एक झूठ बोलने वाले। भाई कोई व्यक्ति जांच कर रहा है, उसको आपने हटाया क्यों? पहला सवाल तो यही है। किस बात का डर? तुमने अगर चोरी नहीं की है तो उसको हटा क्यों रहे हो? और ये Rajasekhar को आपने किस लिए हटाया? क्योंकि यही शराब घोटाले को भी डील कर रहा है, यही शीश महल को भी डील कर रहा है, यही फीडबैक यूनिट को भी डील कर रहा है, यही मोहल्ला क्लिनिक में जो भाई भतीजावाद आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ताओं को तुमने फायदे पहुंचाए उसको भी डील कर रहा है। तुमने ये टॉक टू केजरीवाल और ये जो पॉलिटिकल प्रोग्राम तुमने जो शुरू किया, जो पैसे खर्च किए, उसकी भी जांच यही कर रहा है।
जी।
ये तमाम सेंसिटिव केसेस जिसमें आम आदमी पार्टी, उसके लीडर अरविंद केजरीवाल सीधे सीधे फंसे हुए हैं। एक में तो जेल में चला गया। अभी देखिए, अभी चार दिन पहले कैसे ये डांस कर रहा था कि कोई सबूत नहीं मिला, केजरीवाल प्रेस कॉन्फ्रेंस। बताइए, झूठा व्यक्ति ये कि सीबीआई को कोई मनी ट्रेल नहीं मिला। इनफैक्ट सीबीआई ने यह कहा है कि सबसे ईमानदार पार्टी है आम आदमी पार्टी।
जी।
मैंने झूठ बोलने में इतनी बेशर्मी मैंने दुनिया में आज तक नहीं देखी। और क्या हुआ है कल? कोई कोई चरणप्रीत, कोई नाम, कोई आम आदमी पार्टी का कार्यकर्ता पकड़ाया है। एक तो इंडिया अहेड,
हम्म।
बड़ा अच्छा ट्वीट किया कपिल मिश्रा ने, हम लोगों ने आपको बताया था एक दिन पहले कि किस तरीके से एक टीवी चैनल का मालिक एक बहुत बड़े लीडर का रिश्तेदार है, हाँ, और ये लोग कहते हैं भाई कट्टर ईमानदार है, तो उसको पकड़ा गया है।
जी।
क्यों पकड़ा गया अरविंद कुमार सिंह को? क्योंकि वो सत्रह करोड़ रुपए यही चरणप्रीत के थ्रू हवाला के जरिए गुजरात, गोवा के चुनाव में वो पहुंचाया था और वहीं उसने पैसे बांटे थे। मिल गया लिंक, मिल गया क्लीन चिट, सीबीआई ने कह दिया। मैंने आप ये देखिए बेईमानी का ये स्तर, और मीडिया वाले चला देते हैं। सीबीआई ने आम आदमी पार्टी को क्लीन चिट दी, डैश आप, भाई आपका दावा है और आपने क्या चला दिया हेडलाइन? वो खुद कह रहा है, उसको आपने हेडलाइन में चला दिया कि भाई ये देखिए, और केजरीवाल फिर उसको कट करेगा और उसको ट्वीट कर देगा, और ये देश में जो है जिनके आंख नाक कान बंद सब कुछ बंद है वो बोलेंगे देखो देखो सीबीआई ने क्लीन चिट दे दिया। पब्लिक को कंफ्यूज करने में ये जो दलाल पत्रकारों का जत्था है, ये टेलीविजन चैनलों से रिटायर्ड एंड टायर्ड लात मार के भगाए गए लोग उसको दलाली में लग जाते हैं। तो, तो उसमें भी आप फंस गए। अब इसमें यही हुआ कि आपने हटा दिया, आपने कह दिया कि भाई इसको ये कर दो वो कर दो, कोई सारे फाइल्स जो है आप उसको वापस कर दो। अब इसमें क्या हुआ कि रात के तीन बजे मंगलवार, माने ब्रह्म मुहूर्त में लोग, माने तीन बजे कोई ऑफिस क्यों जाएगा? आपको कहा जाएगा चले जाएंगे कि रूम नंबर 403 में जाइए और ताला खोलिए, वहां का दस्तावेज उठा के ले आइए, करेंगे आप काम? तो कोई सरकार का ही व्यक्ति होगा जो सारी चीजों को जानता होगा, सीसीटीवी कैमरा भी लगा हुआ होगा। भाई किसका इंतजार कर रहे हो? और जब तक मंत्री या मुख्यमंत्री किसी अधिकारी या किसी कार्यकर्ता को यह ना कहे कि तुम जाओ वहां से फाइल चोरी कर लेना, तब तक कोई दूसरा आदमी करेगा नहीं कर सकता। कॉमन सेंस लगाइए इसके ऊपर। तो केजरीवाल क्या कह रहा है कि मेरे खिलाफ जितना सबूत है निकाल कर उसको जला दो। और ये फाइल चोर तो पहले से ही लोग, भाई मनीष सिसोदिया को बेल क्यों नहीं मिल रहा? कैबिनेट नोट ही गायब कर दिया और अभी शीश महल के सबूतों को गायब करने में जुटा हुआ है कि भाई इसको गायब कर दो। तो जब ये बात आई तो फिर ये देखिए चिकनी चुपड़ी बातें करने वाले ये सब बेईमान किस्म के झूठे लोग आकर के कहते हैं कि ये बताइए जब आपको सत्ता, आपको पावर हटा दिया गया तो आप फाइल क्यों रखे हुए हैं? भाई ऑफिस में रखा हुआ है, क्या प्रॉब्लम है तुमको? तो आपको तो सबूत मिटाना है और ये आरोप लगाए तो हम इसकी जांच करवाएंगे। भाई जांच किससे करवाओगे? तुम तो सब कुछ में कहते थे कि भाई जनता के सामने होगी, सीसीटीवी कैमरा का फुटेज दिखाओ देश को। भाई दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। रात भर का फुटेज आप पब्लिक कर दो, यूट्यूब पे डाल दो, कौन गया था मालूम चल जाएगा, और कोई नहीं गया तो वो भी मालूम चल जाएगा।
तो फिर Rajasekhar ने बताया, एक खुलासा किया। उन्होंने कहा कि जैसे ही मुझे हटाया गया तो 76 डॉक्यूमेंट जो है जुड़े हुए इससे वो हमने वापस कर दिए, लेकिन कुछ बहुत ही सेंसिटिव मसला था, उसे मैंने अपनी कस्टडी में रखा ताकि उसका गलत इस्तेमाल ना हो सके। मतलब जो सेंसिटिव डॉक्यूमेंट्स थे वो चीफ सेक्रेटरी और LG के पास सबूत के तौर पे चला गया है। ये तो आपने कर दिया, इसको तो आपने बचा दिया, लेकिन उसका क्या करोगे जो एनजीटी ने, ग्रीन ट्राइब्यूनल ने चार पांच लोगों की कमेटी बनाई, हाँ, उसकी भी तो जांच हो रही है। कहां कहां बचेंगे आप, कहां कहां फर्जीवाड़ा करेंगे। देश से माफी मांगनी चाहिए ऐसे झूठे लोगों को जो सामाजिक जीवन में आकर पूरे देश के वातावरण को दूषित कर रहे हैं, बच्चों के माइंड को पॉल्यूट कर रहे हैं। भाई लोग देखेंगे क्या बोलेंगे? मुख्यमंत्री हर दिन झूठ बोलता है, तो झूठ बोलना जो है एक कला है, यही सिखा रहा है केजरीवाल पूरे देश के बच्चों को।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद बातचीत के लिए।
धन्यवाद।
तो Vigilance Special Secretary Rajshekhar के घर पर तड़के तीन बजे संदिग्ध गतिविधियां हुई। उनके मुताबिक उनका रूम खुला हुआ था, कई भ्रष्टाचार से जुड़ी फाइलें गायब थी और इस लिस्ट में अरविंद केजरीवाल के घर के रेनोवेशन से लेकर कई दूसरे दस्तावेज भी गायब दिखे। Rajasekhar ने इसे गोपनीयता का उल्लंघन बताया है। उन्हें शंका है कि सबूतों के साथ छेड़छाड़ ना की गई हो, जिसको लेकर उन्होंने विजिलेंस सेक्रेटरी को भी चिट्ठी लिख डाली है। अब देखना होगा इस पर आगे क्या कुछ कार्रवाई होती है। फिलहाल आज के हमारे शो में इतना ही। देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।